नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आपके मान में ऐसा क्यालता कि MediaTek Helio G80 और Snapdragon 665 दोनों पॉसरों में से कौन से सब से बहतर है तो आप इल्कुल सही जगे पड़ आए इस वीडियो में मैं आपको दिखांगा Snapdragon 665 और Helio G80 दोनों में से कौन से सब से बहतर है और क्यू सब से बहतर है तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो भी ना कोई बाख कबाए और एक वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैजरो जारी पे नहें तो चैनल को एक सबस्काइब अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो के एक लाइक अगर वीडियो ना पसंद है तो वीडियो के डिजलाइक दे देना तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो तो स्नापड्रागों 665 और हिलियो जी एक टी दोनोर प्रोसेसार कम कॉंपरेजन शुरू करेंगे दोनों का प्रोसेसार आर्किटेक्चर को देखके Snapdragon 665 बना है 11 nm आर्किटेक्चर पर और Helio G80 बना है 12 nm आर्किटेक्चर पर यह nm नम्बर जितना कम होता है बोग प्रोसेसर उतना ही ज़्यादा पावर एफिशेंट होता है ति इसका मदला पावर एफिशेंट से के मामले में Snapdragon 665 थोरा सा बेटर होगा Helio G80 लांच हुआ है 2020 quarter 1 पे और Snapdragon 665 लांच हुआ है 2019 quarter 1 पे मतलब लगबक एक साल पहले लांच हुआ है Snapdragon 665 अब हम देखते दोनोर प्रोसेसर का कोर कॉन्फिगुरेशन Helio G80 में दो हाई-पर्प्रोमेंस कोटेक्स A75 कोरे जिसका स्पीड है 2 GHz और 6 low-performance कोटेक्स A55 कोरे जिसका स्पीड है 1.8 GHz र Snapdragon 665 में 4 high-performance कोटेक्स A73 कोरे जिसका स्पीड है 2.0 GHz और 4 low-performance कोटेक्स A53 कोरे जिसका स्पीड है 1.8 GHz तो देख सहाए हैं कि high-performance और low-performance दोनों तरफ से Helio G80 बेटर है क्योंकि दोनों में दो जनेरेशन नया core को इस्तेमाल किया गया है आप नया core इस्तेमाल करने का दो फायदा होता है पहला तो इसमें band width ज्यादा होता है और दूसरे इसका battery efficiency इसका मदला core configuration के मामले में Helio G80 अब आप देखते दोनों processor का maximum display support और video playback capability Helio G80 में maximum full HD plus तक का display का support है और इसमें हम 2K quality में video playback कर सकते और snapdragon 665 में भी full HD plus तक का display का support है लेकिन हम इसमें 4K ultra HD quality में video playback कर सकते इसका मदला maximum video playback के मामले में snapdragon 665 थोड़ा सा आगे अब हम देखते दोनों processor का maximum camera support तो Helio G80 और snapdragon 665 दोनों में single camera में 48MP और dual camera में 16 plus 16MP camera का support है मतलब camera compatibility के मामले में दोनों ही बिल्कुल सेम अब हम देखते दोनों processor का network connectivity Helio G80 में cat 7 download link के जिसका speed है 300 Mbps और cat 13 upload link के जिसका speed है 150 Mbps लेकिन snapdragon 665 में cat 12 download link के जिसका speed है 600 Mbps और cat 13 upload link के जिसका speed है 150 Mbps और दोनों ही प्रोसेसर में Bluetooth 5.0 का support है तो इसका मतलब network connectivity के मामले में snapdragon 665 थोड़ा सा बेटार है अब हम देखते दोनों processor का RAM type support तो Helio G80 और snapdragon 665 दोनों में dual channel LPDDR4X RAM है लेकिन Helio G80 में जो RAM का speed वो है 1800 Mbps लेकिन snapdragon 665 में जो RAM का speed है बस थोड़ा सा ज्यादा है 1866 Mbps तो इसका मतलब अगर मैं exact comparison करूँ तो snapdragon 665 का RAM speed अब्यसली थोड़ा सा बेटार होगा Helio G80 के और अगर मैं दोनों processor के maximum storage type support की बात करूँ तो Helio G80 में maximum EMC 5.1 तक का storage का support है और snapdragon 665 में EMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों टाइप का storage का support है वादा maximum storage type support के मामले में snapdragon 665 बेटार है तो दोनों processor के भीज में conversion करने का सबसे आसनतरी का है Antutu benchmark score, GPU score और Geekbench score अब हम देखतें दोनों processor का Antutu benchmark score क्या है Helio G80 का Antutu version 8 में score है 2,00,000 से थोरा ज्यादा और snapdragon 665 का Antutu version 8 में score है 1,80,000 जो किया करका Mi A3 का score है तो Antutu benchmark score में Helio G80 obviously winner है आप हम देखतें दोनों processor का Geekbench score Geekbench version 5 में Helio G80 का single core में score है 360 और multicore में score है 300 और snapdragon 665 का single core में score है 312 और multicore में score है 356 तो अब देख सकते ही Geekbench score के मावले में दोनों भी processor लगबक से में एक single core में ज्यादा है थोरा सा एक multicore में ज्यादा है थोरा सा और अब हम देखतें दोनों processor का सबसें main चीज़ जो किया इसका graphics card Helio G80 में यूज किया का है Mali G52 MC2 GPU जिसका speed है 950 MHz और Snapdragon 665 में यूज किया गा है Adreno 610 GPU जिसका speed है 600 MHz और Helio G80 का इस graphics card का exact score है 40,090 और Snapdragon 665 का graphics card का score है 31,000 तो अब देख सकते हैं कि graphics card का benchmark score के मावले में Helio G80 बेटर है अब हम एक और graphics card score भी देखते हैं जिसका नाम है Centurion Mark Helio G80 में Centurion Mark में जो graphics card score है 81,8 और Snapdragon 665 का Centurion Mark में score है 80,2 तो देख सकते हैं कि इधर भी Helio G80 graphics card के मावले में थोड़ा सा बेटर है तो इससे हम ऐसा ही कह सकते हैं कि Helio G80 का graphics card power Snapdragon 665 से थोड़ा सा बेटर है और क्योंकि इसका graphics card power ज्यादा है और ये एक MediaTek का भी processor है इसका effect आप next picture में देख सकते हैं अगर आप PUBG के लिए ये processor चूज करना चाहते तो Helio G80 में हमें HD settings with high frame rate के साथ PUBG खेल सकते तो Snapdragon 665 में हम balanced mode with medium frame rate के साथ PUBG खेल सकते तो आप बढ़ ये इस वीडियो के conclusion की अपने पूरे वीडियो में देख लिया बेटर जेनरेशन कोर configuration, बेटर Antutu score, बेटर Geekbench score, बेटर GPU score लागबग सारे मामले में Helio G80 Snapdragon 665 से बेटर है तीसे हम ऐसा ही कह सकते Helio G80 Snapdragon 665 से obviously बेटर है तो आज का वीडियो ये तक उमीदे एक comparison आपको फसंदा होगा थैंक यू